हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम LED की लड़ी को चेसर से जलाएंगे सबसे पहले हम आठ वोल्डर वाली LED की लड़ी लेंगे ऐसे ही कुल हम 6 लड़ी लेंगे ऐसी लड़ी आप हमारे पीछले वीडियो को देखकर बना सकते हैं दूसरा चेसर, यह 3 सरकिट का चेसर है और यह 6 सरकिट का चेसर है इसमें कुल 6 पॉइंट है और एक कॉमन तीसरा LED वल्ब टोटल 48 तो चलिए सुरू करते हैं झाल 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 अब हम सभी बल्ब को पोल्डर में लगाएंगे झाल झाल जैसा आपको अच्छा लगता है वैसा ये लडी लडी को सजा लें ये लडी का इन्पूट वायर है ये तीन सर्किट जैसर है इसमें कुल तीन पॉइंट होते हैं और एक कॉमन अब हम सभी निले तार को आपस में जोडेंगे फिर उस निले तार को चैसर के कॉमन पॉइंट में जोड देंगे फिर टेप लगाएंगे अब हम लडी बन और लडी फोर के पीले तार को लेंगे फिर इसे आपस में जोड देंगे ये चैसर के पहले पॉइंट में जोडेंगा फिर हम दूसरी लडी और पाँचवी लडी के पीले तार को लेंगे फिर उसे आपस में जोड देंगे ये चैसर के दूसरे पॉइंट में जुडेंगा फिर हम तिसरी लडी और छटवी लडी के पीले तार को लेंगे फिर उसे आपस में जोड देंगे ये चैसर के तिसरे पॉइंट में जुडेंगा कर दोड़िस हैं झाल झाल यह चैसर किट चैसर है अब हम सभी लड़ी के निले तार को चैसर के कॉमन पॉइंट में जोड़ेंगे पहली लड़ी का पीला तार चैसर के पहले पॉइंट में जोड़ेगा दूसरी लड़ी का पीला तार चेसर के दूसरे पॉइंट में जुड़ेगा तीसरी लड़ी का पीला तार चेसर के दूसरे पॉइंट में जुड़ेगा चौथी लड़ी का पीला तार चेसर के चौथे पॉइंट में जुड़ेगा पाचवी लड़ी का पीला तार चेसर के पाचवे पॉंट में जुड़ेगा और शटवी लड़ी का पीला तार चेसर के शटवे पॉंट में जुड़ेगा कर दो कर दो दोस्तों आप इसे अलग डिजाइन में भी रख सकते हैं वाइरिंग सेम रहेगा कर दोस्तों तोस्तों आपकार स्ट्सित अलग कर दोस्तों में भी रख सकते हैं कर दोस्तों में रेज़ कर दोस्तों आपको वाँ झाल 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 झाल